नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम humare mehmaan में। दोस्तों, आज मैं आपको हमारी जिन गेस्ट से मिलवाने जा रही हूँ उन्हें सिर्फ साइकिलिस्ट कहना सही नहीं होगा, क्योंकि वो साइकिलिस्ट होने के साथ-साथ एक ऑलराउंडर भी हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ MALTI INDORIYA जी की। दोस्तों, इन्होंने 60 साल की उम्र में 221 किलोमीटर की रन कंप्लीट करके अपना नाम दर्ज करा लिया है United Kingdom World Book of Records में। उन्हीं के साथ है उनके कोऑर्डिनेटर manish bhadoriya जी, जिनका कि अपना एक साइकिलिंग ग्रुप है जिसका नाम है भोपाल बाइसिकल राइडर्स। तो दोस्तों, बिना देरी के आइए मैं आपको मिलवाती हूँ अपने आज के गेस्ट से। बहुत बहुत स्वागत है आपका मालती जी, मनीष जी हमारे कार्यक्रम में।
Thank you.
तो मालती जी, इस चर्चा को शुरू करने के लिए आप हमें सबसे पहले ये बताइए कि आपका ये रन का और साइकिलिंग का सफर आखिर शुरू कैसे हुआ?
मैं, मेरी शादी <clears throat> दो हज़ार, अ, नाइनटीन एट्टी में हो गई थी और 2018 तक मैंने पूरा वक्त अपनी फैमिली को दिया। इस बीच में मेरे को थोड़ी सी प्रॉब्लम आई कि मेरे को सर्वाइकल हो गया, साइटिका हो गया, गले में पट्टा और कमर में पट्टा, जिसके कारण मैं बहुत डिप्रेशन में चली गई थी, क्योंकि टोटली सारा वक्त मैं अपने परिवार को देती थी।
जी।
तो 2018 में मैंने फेसबुक पे देखा कि हेल्थ क्वीन इंडिया 2018 का ऑनलाइन ऑडिशन हो रहा है।
जी।
बचपन से मेरी इच्छा थी कि मैं रेड कारपेट पे चलूं।
बिल्कुल।
मैंने घर में बिगैर बताए चुपके से उसको ऑडिशन दिया और मैं 10 फाइनलिस्ट में जब आ गई तब मैंने अपने घर में सबको बताया कि मैं 10 फाइनलिस्ट में आई हूँ और मुझे अब दिल्ली जाना है, उसकी तैयारी करनी है।
अच्छा। <laughs> जी। जी।
उस समय मेरा वेट था 65-66 केजी। वहाँ से मुझे मैसेज आया कि आप अपना वेट कम कीजिए। अब मैंने धीरे-धीरे जॉगिंग शुरू करी, रनिंग शुरू करी और मैंने हफ्ते भर में, उन्होंने मुझे टिप्स दिए थे कि आप ऐसे अपने आप को करो और आपका वेट कम होगा। मैंने हफ्ते भर में 3 किलो वज़न कम किया तो मेरा, अ, कॉन्फिडेंस और बढ़ा कि मैं कर सकती हूँ।
बिल्कुल।
बस ये सफ़र शुरू हो गया।
तो कहना चाह रही हैं मालती जी, आपकी 2018 में जब आपने ये शो किया उसके बाद से फिर आपने फिटनेस पे ध्यान दिया और तब से आपका ये रनिंग का और बाइसिकल बाइसिकल करने का सफ़र शुरू किया आपने।
नहीं, वैसे तो मैं स्कूल टाइम में स्पोर्ट्स में थी, मैं एथलीट रही हूँ, मैं मलखम कर, करती थी।
जी जी, ठीक है। जी।
आज भी दिल्ली में सरदार पटेल स्कूल है, मुझसे पहले और मेरे बाद किसी लड़की ने वहाँ मलखम नहीं किया,
अरे वाह, क्या बात है।
तो वहाँ पे मुझे मलखम गर्ल के नाम से भी लोग जानते हैं।
जी जी।
और मैं नेशनल हॉकी प्लेयर रही हूँ, MP जूनियर टीम से त्रिवेंद्रम खेलने गई थी।
अरे बहुत खूब मालती जी।
और एक स्पोर्ट्स वुमन को जो उसकी सारी एक्टिविटीज़ बंद हो जाएं और वो सिर्फ घर में जब रह जाती है तो एक डिप्रेशन आता है, लेकिन
बिल्कुल। आपने उसको ओवरकम किया और आप आज इस मकाम पे खड़ी हैं।
बिल्कुल।
क्या बात है मालती जी, क्या बात है। तो मनीष जी, आपका ये सफ़र मालती जी के साथ कैसे शुरू हुआ, कब मिले आप मालती जी से?
मालती जी से मिले हुए लगभग मुझे अ, शायद दो साल हो चुके हैं। एक किसी एनजीओ ने एक साइकिलिंग इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया था। उस वक्त पहली बार मेरी मुलाकात हुई थी मालती जी से। और इनके उस समय इन्होंने बहुत इनको बहुत साफ़ सुथरी बात करने की आदत है, तो इन्होंने बोला था कि आज मैं पहली बार राइड पे आई हूँ और इतनी दूर आई हूँ और यहाँ से आई हूँ।
जी।
तो बस हम लोग फिर साथ में चलाते चले गए।
जी जी।
और ऐसे ही हमारा बस उसके बाद से जो हम लोग साथ में शुरू हुए तो फिर चलते ही चले गए, फिर आज तक रुके ही नहीं है।
तो कितना लंबा सफ़र है आपका मालती जी के साथ, कितना टाइम हो गया?
काफ़ी लंबा सफ़र है, मालती जी के साथ सीहोर राइड करी है, सौ सौ किलोमीटर तक गई हैं ये हमारे साथ में।
जी जी।
और तीस चालीस पचास किलोमीटर इनके लिए मामूली सी बात है।
बिल्कुल।
ये जहाँ रहती हैं वहाँ से सुबह हमारे जो मीटिंग पॉइंट्स होते हैं वो सुबह हम साढ़े पाँच बजे वहाँ से शुरुआत करते हैं, तो इनको कितने अंधेरे में निकलना होता है, लेकिन ये टाइम पे हमको कहीं ना कहीं मिलती हैं और वहाँ से साथ में जाती हैं।
बिल्कुल।
जो जुझारू हैं, जुनून जुनून है इनके अंदर और बस ये करना चाहती हैं कुछ।
जी जी। बिल्कुल हमें देखने को मिल रहा है। <laughs> जी सर, बिल्कुल हमें देखने को मिल रहा है। पर मालती जी जब पहली बार आपके पास आई थी तब ये आपको बातें नहीं पता होंगी, ये आपको समय के साथ पता चलती गई। तो पहली बार आपको क्या लगा था कि कर पाएंगी?
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ, वो तो इतना ज़्यादा एक्साइटेड थी उस दिन और अ, मतलब छोटे छोटे बच्चे चल रहे थे, छोटे छोटे बच्चों में भी वो सबको अ, छोड़ते हुए पीछे और आगे जा रही थी।
जी।
तो इतना स्टैमिना था उनके अंदर, एक एक लगन थी उनके अंदर और बस उस लगन को हमने पकड़ लिया था कि ये ये करेंगी कुछ ना कुछ।
जी।
तो उसके बाद तो marathon और पता नहीं क्या क्या कर डाला।
जी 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 जी। जी। तो दोस्तों, मालती जी के सफ़र के बारे में तो हमने जाना, पर जैसे कि मैंने कहा था कि मालती जी एक ऑलराउंडर हैं। मालती जी, स्पोर्ट्स तो आप खेलती ही हैं, और किन-किन चीज़ों में आपकी रुचि है? सुना है मालती जी आप क्राफ्टिंग भी करती हैं?
बिल्कुल, मैं क्राफ्टिंग करती हूँ, ग्रीटिंग कार्ड्स वगैरह बनाती हूँ और एनवलप्स भी बनाती हूँ, गिफ्ट बॉक्सेस भी बनाती हूँ, मैं एम्ब्रॉयडरी करती हूँ।
शायद कोई काम ऐसा नहीं है जिसमें मैंने हाथ नहीं डाला हो और मैं सोचती हूँ कि हर लड़की को हर काम आना चाहिए। इसीलिए मैंने हर काम को क, करने की चाह रखती हूँ और मैं उस काम को बहुत सफाई से करती हूँ।
तो मालती जी, ये तो अभी की बातें हमने की, आपके अचीवमेंट्स भी जाने हमने, आपके सफ़र के बारे में जाना। पर दोस्तों, अब मैं मालती जी को ले चलूँगी उनके बचपन की ओर। मालती जी, अभी आप इतनी एक्टिव हैं, इतनी फिट हैं, जैसा कि आपने बताया कि आपने स्कूल में मलखम किया है। मालती जी, ऐसा पता चला है कि आप हॉर्स राइडिंग भी कर चुकी हैं।
बिल्कुल।
और मालती जी, हमें अपने बचपन के बारे में बताइए कि क्या इसी तरह आप एक्टिव थी स्पोर्ट्स में बचपन से?
मैं बचपन से इतनी एक्टिव थी कि मेरे फादर मुझसे डरते थे कई बार, क्योंकि मैं पढ़ाई में मेरा बहुत कम ध्यान रहता था। मैं सिर्फ स्पोर्ट्स करती थी और शैतानियाँ इतनी करती थी, इतनी शैतानियाँ करती थी कि मुझे स्कूल में पनिशमेंट्स भी मिलती थी। एक बार हमारे प्रिंसिपल सर ने मुझे पनिशमेंट दी कि अपने ऑफिस के बाहर उन्होंने एक लंबा बेंच लगा दिया और मुझे कहा कि इसके ऊपर चढ़ के खड़ी हो जाओ, तुम्हें बहुत शौक है ना पेड़ों पे चढ़ने का और ऊपर चढ़ने का, आज आप यहीं खड़ी रहेंगी। लेकिन वहाँ खड़ी तो हुई थोड़ी सी, तो मुझे शर्म आ रही थी उस समय, लेकिन जिसके दिमाग में फतूर होता है ना बदमाशी करने का, वो जाता नहीं।
जी। जी, बहुत शरारती थी आप बचपन में।
मैं बहुत, मैंने वहाँ से देखा अब कोई नहीं है आसपास, तो मैं फर्स्ट फ्लोर पे चली गई वहाँ से, और फिर सीढ़ी से उतर के आती, फिर उस बेंच पे खड़ी होती। मैं ऐसी शैतानियाँ इतनी करती थी कि मेरे फादर को बोला जाता था कि उनको बुला कर लाओ। और <laughs> मेरे फादर असल में पॉलिटिक्स में थे, तो मेरे पास हमेशा एक एक्सक्यूज़ रहता था कि वो बिज़ी हैं।
जी। किस पोस्ट पे थे मालती जी आपके फादर?
उस समय लोकसभा के मेंबर थे और राज्यसभा के भी मेंबर रहे, और स्कूल से पत्थर फेंको उतनी दूरी पे हमारा घर था।
जी। जी। बिल्कुल।
मेरी बड़ी सिस्टर को बुलाया जाता था कि घर जाके ये शिकायत करना, तो मैं उसको रास्ते में डांटती थी कि मैं मारूंगी अगर घर जाके किसी से कुछ कहा तो। <laughs> बहुत शैतान थी मैं।
जी, जी मालती जी। लेकिन मालती जी, वाकई में आपके बारे में कहना पड़ेगा कि व्यक्ति एक और गुण आप में अनेक हैं।
Thank you.
<laughs> तो दोस्तों, ये तो हमने मालती जी के बारे में जाना, पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मालती जी की तरह आप भी ये cycling group Bhopal bicycle riders join कर सकते हैं। कैसे, आइए जानते हैं।
मनीष जी, आपका, आपने ये ग्रुप स्टार्ट किया साइकिलिंग का, भोपाल बाइसिकल राइडर्स।
जी।
आप हमें बताइए कि आपकी, आपको इसकी इंस्पिरेशन कहाँ से मिली और अगर किसी को इस साइकिलिंग ग्रुप का हिस्सा बनना हो तो क्या करना पड़ेगा, कैसे इस ग्रुप का हिस्सा बना जाए?
Pankhuri ji, Bhopal bicycle riders group बहुत पुराना नहीं है, अभी नया स्टार्ट हुआ है ये। और भोपाल बाइसिकल राइडर्स ग्रुप में अगर किसी को एंट्री लेनी है तो उसको फेसबुक के थ्रू आना पड़ेगा। शुरुआत में आप फेसबुक के साथ, फेसबुक के थ्रू जुड़ सकते हैं। उसमें भोपाल बाइसिकल राइडर्स ग्रुप अक्सर आपको दिख जाएगा कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं पूरे में रोटेट होता है वो। आप उसको ज्वाइन करें, उसमें सारी एक्टिविटीज़ देखें, हम उसमें फ़ोटोज़ डालते हैं, वीडियोज़ डालते हैं, वो सारी आप एक्टिविटीज़ उसमें चेक करते रहें। जिस दिन आपको ये कॉन्फिडेंस आ जाए कि आपको और एक, एक, एक लगाव हो जाए, उस दिन जब आप कहेंगे तो वहीं पे एक मैसेंजर पे आप मैसेज छोड़ दीजिए, या मेरे फ़ोन नंबर होते हैं, फ़ोन नंबर पे व्हाट्सएप पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं मुझे। मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे फिर ऐड करूँगा और आपको वेन्यू बताऊंगा कि हमारा ग्रुप राइड जो है वो वेडनेसडे होता है, फ्राइडे होता है और संडे होता है। तीनों में से कुछ भी आप ऑप्ट कर सकते हैं और एक बार राइड करिए आकर के, फिर आपको रेगुलर सारी जानकारियाँ मिलना शुरू हो जाएंगी। इस तरीके से आप भोपाल बाइसिकल राइडर्स ग्रुप के साथ में जुड़ सकते हैं।
मनीष जी, पर इस साइकिलिंग ग्रुप के पीछे क्या उद्देश्य रखा है आपने, आप ये भी बताइए हमें। क्या सोच के आपने स्टार्ट किया था?
देखिए, मैं पिछले करीब तीन चार सालों से साइकिलिंग कर रहा हूँ, अलग-अलग ग्रुप के साथ में राइड करी है मैंने। और हम, हमारा जो मेन मोटो है वो ये है, एक तो सुबह जब आप निकलते हैं तो पॉल्यूशन फ्री माहौल में आपको फ्रेश ऑक्सीजन मिलती है, आप हेल्दी रहते हैं, आप दिन भर चार्जअप रहते हैं, आपको एक, एक इनर जो स्ट्रेंथ होती है वो मिलती है और वो इनर स्ट्रेंथ आपको दिन भर काम करने में थकावट महसूस नहीं कर, होने देती। दूसरा क्या है, जब आप साइकिल चलाते हैं तो आप थक भी जाते हैं, थकने की वजह से आपको रात को नींद बहुत अच्छी आती है, तो आप मेडिकली फिट रहते हैं। यही एम है और इसी को लेके हम बस आगे बढ़ रहे हैं।
जी।
मेडिकली फिट रहें, चार्ज अप रहें, एक्साइटेड रहें, मोटिवेटेड रहें। बहुत ज़्यादा डिप्रेशन और ढेर सारी बीमारियां हैं, जब आप साइकिलिंग करते हैं तो बहुत सारी चीज़ों से ऑटोमेटिकली बचे रहते हैं। डॉक्टर की फ़ीस भी आपकी कम लगती है।
जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। तो दोस्तों, मुझे लगता है काफ़ी कुछ डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे अब साइकिलिंग को लेके। साथ ही में आपको ये भी पता चल गया होगा कि कैसे इस साइकिलिंग ग्रुप को आपको ज्वाइन करना है। एक बार फिर हम चलेंगे मालती जी के ओर और जानेंगे कुछ और बातें उनके बारे में। तो मालती जी, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ भी करने के लिए दोस्तों का, फैमिली का सपोर्ट बहुत ज़रूरी होता है। मालती जी, ये तो आज की बात रही कि आप इस मकाम पे आ चुकी हैं, इतने आगे बढ़ चुकी हैं। पर मालती जी, मुझे ये बताइए कि जब आपने पहली बार अपने घर वालों को बताया, अपनी फैमिली को बताया अपने इंटरेस्ट्स के बारे में और आप क्या करना चाहती हैं, क्या कुछ उनके रिएक्शंस रहे?
सच कहूँ तो किसी को शायद पसंद नहीं था मेरा हेल्थ क्वीन में जाना, क्योंकि सबका यही सोचना था कि अपनी गृहस्थी देखो, अपने बच्चों को देखो।
जी।
और पर लास्ट में ये भी कह दिया गया कि जो तुम्हें करना है करो।
जी।
पर मैंने इस चीज़ को थोड़ा पॉजिटिवली लिया कि मुझे अपने आप करना है और मैंने उसकी तैयारियां शुरू कर दी। सबसे पहले तो अपने को फिट किया कि मैं फिट रहूँगी तो वहाँ जा पाऊँगी, परमिशन तो बाद की बात है। इन्होंने टिकट करा दी दिल्ली जाने की, ये मैंने इस चीज़ को पॉजिटिव लिया, पर एक अंदर से इच्छा थी कि कोई मेरे साथ चले यहाँ से, मैं एक बहुत बड़े इवेंट में जा रही हूँ।
जी। सपोर्ट के तौर पे।
पर सबका अपना अपना काम था।
जी।
तो मैंने अपने मन में एक चीज़ ठान ली थी कि मेरी टिकट हो गई है, मुझे जाना है और कोई साथ दे नहीं दे, तुझे अपने आप को प्रूव करना है बस।
बहुत ही हिम्मत वाली लेडी हैं आप मालती जी।
और मैं ये सोच के मैं चली गई, क्योंकि मैं ऐसे प्लेटफॉर्म में फर्स्ट टाइम जा रही थी। वहाँ जाके भी मुझे बहुत कुछ झेलना भी पड़ा, बहुत अजीब सा भी लगा, क्योंकि जो यंग लड़कियाँ थी, क्योंकि वहाँ पर सबसे बड़ी एज की मैं थी।
जी।
दिल्ली में मेरे चाचा ससुर रहते हैं पालम में, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया और आज भी मैं उनके परिवार को thanks करती हूँ। उनका बेटा मुझे लेने आया स्टेशन और वो मुझे होटल में छोड़ने गए जहाँ पे हमारा प्रोग्राम था, और मुझे बहुत उन्होंने बूस्टअप किया कि जा बेटा, तेरे को जो करना है तू कर, हम हैं यहाँ पे तेरे साथ। मेरी बड़ी सिस्टर आई प्रोग्राम में। बट आप कभी भी कोई भी एक स्टेप उठाते हैं ना, उसके लिए वाकई में बहुत हिम्मत चाहिए,
बिल्कुल मालती जी, बिल्कुल।
क्योंकि मैं बहुत सिंपल साधारण, ना मुझे मेकअप करना आता, ना मुझे, मैं इंग्लिश नहीं बोलती हूँ, मैं टोटली हिंदी में बात करती हूँ, समझ जाती हूँ बट I can't speak. तो वहाँ पर जितने लोग मुझे मिले, बहुत शूशा वाली लड़कियाँ थीं जो मुझे ऐसे देखती थी कि पता नहीं मैं कौन हूँ। एक दिन मुझे बुरा लगा, मैं बाथरूम में जाके रोती भी थी कि मैं कैसे बात करूँ, कैसे बैठूँ इन लोगों के बीच में।
जी। जी, जी।
पर फिर मैंने अपने आप को, मेरा एक नेचर है, मुझे अगर कोई काम करना होता है ना, मैं अपने आप को बूस्टअप कैसे करती हूँ, तुझे करना है, भगवान तेरे साथ है, तेरा किसी से कोई कंपटीशन नहीं है, तू अपना बेस्ट दे। मैं हमेशा ये सोचती हूँ और मैं ये सोच के वहाँ पे रहना शुरू किया मैंने।
जी।
मेरी जो रूममेट मुझे मिली थी वो बहुत मॉडर्न थी, शॉर्ट्स पहनती थी और सब, और मुझे बार बार ऐसे रिएक्ट करती थी, पर मैं उसको हर बार, बेटा ऐसे कर लो, ऐसे कर लो।
जी।
उसको बिस्तर हमें मिला था तो वो मुझे ऐसे करती थी कि आप मेरे साथ नहीं सोएंगी।
जी।
पे तो मैंने भी किया था ना,
बिल्कुल मालती जी, पूरा हक था आपका।
बट फिर मुझे ऐसा लगता था कि क्यों लड़ना।
जी।
मैं वहाँ पे कारपेट पे सो जाती थी चुपचाप।
अच्छा।
मैं अपने कारपेट पे सोती थी। वो लोग टाइमिंग्स हमें देते थे कि इस टाइम पर आपको उस जगह तैयार होके पहुंचना है, तो मैं उस हिसाब से तैयार होती थी। उसमें भी मैं उसकी डांट सुनती थी कि आप क्या सवेरे सवेरे खटर पटर करती हैं, टाइमिंग्स तो उन्होंने दिए, कभी भी जाओ।
मालती जी। जी जी।
पर मेरे नेचर में है कि मैं टाइम की बहुत पंक्चुअल हूँ, क्योंकि अगर हम समय की कदर करेंगे ना, वक्त हमारी कदर करेगा।
बिल्कुल मालती जी, बिल्कुल सही कह रही हैं आप। तो दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि कठिनाइयाँ तो हम सभी के जीवन में आती हैं, पर इन कठिनाइयों से लड़ के जीवन में कैसे आगे बढ़ना है, जिंदगी की यही असल चुनौती है। दोस्तों, खेलों की दुनिया, वैसे अब खेलों की दुनिया तो रही नहीं, ये एक लाइफस्टाइल हो चुकी है, एक हेल्दी फिजिकल और मेंटल लाइफस्टाइल हो चुकी है ये। तो मालती जी, आप हमें ये बताइए कि ऐसी कैसी क्या कुछ आपकी दिनकर दिनचर्या रहती है, ऐसी कैसी आपकी दिनचर्या रहती है कि आप अपनी फिटनेस को इतना बरकरार रख पाई हैं?
मेरी शुरू से आदत है, मैं सुबह पाँच बजे उठ जाती हूँ।
जी।
पाँच बजे उठ के साढ़े पाँच से मैं अपना काम शुरू करती हूँ। घर के ताले वाले खोल खाल के पहले प्राणायाम वगैरह करती हूँ, फिर थोड़ी सी जॉगिंग कर लेती हूँ। अभी जैसे कोरोना का टाइम था, बाहर नहीं जाना था, तो मैं अपने घर में ही रनिंग कर कर के, जॉगिंग कर कर के अपना वो करती थी, प्रैक्टिस अपनी करती थी। दौड़ते दौड़ते एक दिन मैं सड़क पे दौड़ रही थी तो सामने से एकदम से बस आ गई। मैं झटके से जो मैं चढ़ी ना, तो मेरे यहाँ कमर में पेन आ गया।
जी।
मैंने डॉक्टर को भी दिखाया तो उन्होंने कहा कि आप सड़क पे मत दौड़ो।
जी।
तो उसके लिए मैंने, मेरे दिमाग में आया अगर मैं दौड़ नहीं सकी तो फिर बिस्तर पे आ जाऊंगी जैसे पहले थी मैं।
जी, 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 जी।
तो मैं योग में घुस गई,
आपने योगा किया, एक्सरसाइज की, सुबह आप जल्दी उठती थी।
जल्दी उठ के।
मालती जी, ये तो हमने जाना आपकी फिटनेस के बारे में। मुझे लगता है हमारे दर्शक ये भी जानना चाहेंगे कि क्या क्वालिफिकेशंस है मालती जी आपकी?
मैंने इलेवेंथ किया है। इलेवेंथ के फाइनल एग्ज़ाम्स दिए, मेरी शादी हो गई। मेरी मदर इन लॉ ने कहा कि अब हम इसको नहीं पढ़ाएंगे, इसको घर का काम सिखाएंगे, क्योंकि पॉलिटिकल बैकग्राउंड होते हुए मैं कभी किचन में नहीं गई थी। हमारे यहाँ सर्वेंट्स थे, तो उन्होंने कहा कि मैं इसको सब खाना वाना बनाना सिखाऊंगी और हमें नौकरी थोड़ी करानी है जो हम इसको आगे पढ़ाएं।
जी।
मन तो मेरा बहुत दुखी हुआ क्योंकि मैं सोचती थी कॉलेज जाऊंगी, फिर स्पोर्ट्स करूंगी, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट स्पोर्ट्स में था।
जी।
बस धीरे धीरे घर ही घर में बंद होते होते उन मम्मी की सख्तियाँ भी बहुत रहती थी।
जी।
उस समय हमें बुरा लगता है कि वो हमें डांट रही हैं कि ऐसे ही करना है, ये ही करना है।
जी।
लेकिन थोड़ी जब एज निकलती है ना तो हमें ये समझ में आता है, अगर वो शायद ये सख्ती नहीं करती, पैम्पर करती मुझे, तो मैं जो आज हूँ और जो मैं जितना सीख पाई हूँ वो शायद मैं नहीं सीख पाती।
जी, जी, जी।
घर चलाना, खाना बनाना, ये सब मैंने अपनी मदर इन लॉ से सीखा है और किस चीज़ को कैसे रखना, ये सब उनसे सीखा है।
जी, जी।
और आज मैं भी ये सोचती हूँ कि आप कितना ही पैसा कमा लो, कितनी ही स्मार्ट बन जाओ, अगर आपको गृहस्थी चलानी नहीं आती है तो आप ज़ीरो हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप मालती जी। मालती जी, हमने बहुत सारी बातें जानी आपके बारे में, बहुत अच्छा लगा। बहुत सारी कठिनाइयों के बारे में भी हमें पता चला, पर मनीष जी मुझे लगता है एक बहुत ही कॉमन कठिनाई है, बहुत बड़ा एक चैलेंज है जो हर एक स्पोर्ट्स पर्सन फेस करता ही होगा।
बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है। लॉकडाउन में भी हम लोगों ने साइकिलिंग करी है, ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने नहीं करी, लेकिन हम लोग बहुत डिस्टेंस मेंटेन करते हुए साइकिलिंग करते थे।
जी।
मास्क हम नहीं लगाते थे लॉकडाउन के समय, जबकि हमको बोला जाता था, क्योंकि कोविड नॉर्म्स हम ऐसे ही फॉलो करते थे कि डिस्टेंस बना के रखें।
जी।
और अब आप जब साइकिल चलाते हैं तो आप इतना इतना डिस्टेंस आपके बीच में होता है और सब आगे पीछे चलते हैं कि आपको वो जर्म्स का और वो जो स्प्रेड होने का एक डर होता है वो उस समय आपको नहीं होता।
जी।
फिर क्योंकि हम सुबह राइड करने का मतलब है कि सुबह आपको जल्दी उठना, सूर्योदय से आप पहले उठते हैं, तो हमको जब साइकिल चलाते हैं तो एक तो फ्रेश एयर होती है, पॉल्यूशन नहीं होता है, ऑक्सीजन भरपूर मात्रा में होती है।
जी।
और हम जब साइकिलिंग करते हैं तो हमारे लंग्स जो हैं वो पूरे खुलते हैं।
हम्म। जी।
जब वो खुलते हैं तो हम उस हम उस ऑक्सीजन को, उस एयर को इनहेल ज़्यादा करते हैं, तो हमको वो आ, मतलब वो हमको दिन भर प्रोटेक्ट करके रखता है।
जी।
फिर तो आप अगर साइकिलिंग नहीं कर रहे हैं, आप रनिंग कर सकते हैं, वो नहीं कर रहे हैं, आप घर पे हैं तो घर पे भी आपको कुछ ना कुछ एक्टिविटी करनी चाहिए।
और अब तो आप कोई भी चैनल उठा लें तो सुबह के समय सब जगह योगा या कुछ ना कुछ चलता रहता है, तो आप उसको उसको पकड़ सकते हैं। आप आधा घंटा करें, अनुलोम विलोम है, कुछ भी है, जो आप करना चाहें वो आप करें। घर पे स्किपिंग करें, वो भी आपको लंग्स की एक्सरसाइज करवाएगा।
जी।
तो जितना ज़्यादा आप ब्रीथ करेंगे अच्छा, उतना आप एक्टिव रहेंगे। सुबह वैसे भी कहा गया है कि अगर आप सूरज के उगने से पहले उठते हैं तो आप वैसे भी फिट रहते हैं, है ना।
जी, जी।
तो वो एक एनर्जी दिन भर मेंटेन रखता है, चार्ज करके रखता है आप।
मालती जी, मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों से दो कुछ ऐसे शब्द कहिए कि वो आपसे बहुत-बहुत सारी प्रेरणा ले सकें।
मेरा सोचना ये है कि स्वास्थ्य बहुत ज़रूरी है, पैसा होना इतना ज़रूरी नहीं है। अगर आप स्वस्थ हैं तो आप सबसे ज़्यादा अमीर हैं। उसके लिए आप चाहे लॉकडाउन हो चाहे कुछ भी हो, आप अपने आप को फिट रखें। फिट रखने के लिए सबसे पहले आपकी सोच बहुत अच्छी होनी चाहिए। अब जैसे कि हमारे यहाँ कोरोना अभी चल रहा था, मेरी तीन ग्रैंड डॉटर्स हैं, उनको इतना वो होने लगा था कि हम घर से बाहर नहीं जा रहे हैं, हम पार्क नहीं जा रहे हैं, तो बच्चे बहुत डिप्रेस हो रहे थे। मैंने सुबेरे उठाना शुरू किया, बेटा योगा करो। फोर्स नहीं करती थी उन लोगों को, जो उठ जाता था मेरे साथ उसके साथ मैं योगा कर लेती थी। फिर थोड़ी देर के बाद उन्होंने पढ़ाई कर ली, अब बेटा एम्ब्रॉयडरी करो, अम्मा हम बोर हो रहे हैं, जैसे मैं बटन टाकने बैठी, हमें भी सिखा दो, लो करो।
जी, जी। जी, जी।
मैंने एम्ब्रॉयडरी करनी शुरू करी, मैंने ये नहीं कहा कि तुम करो, लेकिन मैं जानबूझ के ऐसे काम लेके बैठी बैठती थी कि इन बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप हो।
जी, जी, जी। जी, जी। तो मालती जी, बच्चों के साथ तो आपने बहुत समय बिताया ही, उन्हें काफ़ी कुछ सिखाया। साथ में हम ये भी जानना चाहेंगे कि कितने किलोमीटर आपको लगता है आप रन कर चुकी होंगी, साइकिलिंग कर चुकी होंगी, थोड़ा हमें इस बारे में भी बताइए।
रनिंग मैंने बहुत ज़्यादा कर ली। अभी हमारा एक टारगेट चल रहा है 2021 से फर्स्ट जनवरी से लेके 31 जनवरी तक मेरे को 2021 किलोमीटर कंप्लीट करना है।
जी।
मैं हज़ार से ऊपर जा चुकी हूँ, जो मैं अभी कंप्लीट कर लूँगी। उसमें साइकिलिंग प्लस रनिंग है। वैसे मैं सीहोर से भोपाल तक भी रन करके आ चुकी हूँ एक बार।
जी।
और
कितना किलोमीटर होगा मालती जी?
भोपाल सीहोर से यहाँ तक
करीब करीब चालीस पैंतालीस किलोमीटर मान के चलिए।
जी, जी।
वो मैं कर चुकी हूँ रन। और मोस्टली मैं जैसे डेली घर में <clears throat> मेरा एक टारगेट रहता है कि आपने ज़्यादा रन नहीं करी क्योंकि मुझे 2021 किलोमीटर कंप्लीट करना है, तो मैं घर में ही दौड़ना शुरू कर देती हूँ।
जी, जी।
दो किलोमीटर तीन किलोमीटर रन करती हूँ, उस दिन का डाटा भेज देती हूँ कि मेरा ये इतना आज का हो गया, क्योंकि कुछ तो एक्टिविटी आपको करनी है।
जी, जी, जी। जी, जी। जी, जी।
और अपने आप को कभी भी मैं डाउन नहीं होने देती, कैसी भी परिस्थिति आए।
बिल्कुल मालती जी, आप सही कह रही हैं। तो दोस्तों, जहाँ चाह है वहाँ राह भी है। मनीष जी, इस बात पे हम आपसे भी चाहेंगे कि कुछ ऐसे दो शब्द आप भी हमारे दर्शकों से कहिए।
मैं आपसे यही अ, कहना चाहूँगा, मालती जी ने बहुत अच्छा बताया है। हमने भी ये अ, सारी चीज़ें करी हैं क्योंकि हमने सैमसंग मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड किया हुआ है, सैमसंग हेल्थ। आप स्ट्रावा भी डाउनलोड कर सकते हैं। <clears throat> घर के अंदर रनिंग करें आप। और बहुत सही बात बताई, हमने भी करी। हम घर के अंदर सात सात आठ आठ दस दस किलोमीटर घर के अंदर ही दौड़ते थे। न- जिस दिन नहीं दौड़ने का मन कर- करता था तो वॉक करते थे, लेकिन वॉक में फिर दो घंटे का टाइम कर देते थे। उसमें पूरा किलोमीटर आता है, वो पूरा ऐप में हर चीज़ आपको बताता है कि कितना किलोमीटर आप रन कर चुक कर चुके हैं या कितना किलोमीटर आपने वॉकिंग करा है, वो सब उसमें रिकॉर्डिंग आती है, पूरा आपका ग्राफ बनाता है।
जी। जी। जी।
वो ग्राफ हम लोग एक दूसरे के साथ शेयर कर देते हैं, तो जब हम शेयर करते हैं और उसमें जब थम्स अप मिलता है तो वो एक एक्साइटमेंट होता है।
जी। तो देखा दोस्तों आपने कितना मज़ा आया और क्या कुछ हमें नया-नया जानने और सीखने को मिला। पर दोस्तों ये जानने और सीखने का सिलसिला यहीं ख़त्म नहीं होता है, क्योंकि हम फिर आएंगे और इसी तरह आपको हमारे मेहमानों से हम मिलवाते रहेंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया मालती जी, मनीष
Thank
Thank you.
जी, आपका हमारे कार्यक्रम में आने का।
you so much, thank you so much,
और मैं आशा करूंगी कि आप इसी तरह सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ते चले जाएं।
thank you, thank you, thank you.
Thank you so much.
तो दोस्तों हम मिलेंगे अगले एपिसोड में। पर दोस्तों आप हमें बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको हमारा ये एपिसोड कैसा लगा, क्योंकि दोस्तों आप ही का तो ये फीडबैक है जो हमें बेहतर बनाता है। तो मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए।